दोस्तो जब एक बार रिशी भ्रिगू वेकुंट में पहुंच कर स्री हरी विश्नु के सीने पर लात मार देते हैं जिसके बार स्री हरी विश्नु रिशी भ्रिगू के पेर दबाने लगते हैं और कहते हैं कि कहीं मेरी कठोर चाती से आपके कॉमल चरणों में कोई चोट तो नहीं लगी। इससे भ्रिगु रिशी का घुस्रासांत हो जाता है और वहाँ भाव विबोर हो जाते हैं। किन्तु माता लक्ष्मी इस बात से रूस्ट होकर कि स्री हरी ने रिशी भ्रिगु को दंड़ नहीं दिया, वहाँ वेकुंट छोड़कर प्रत्वी लोग पर चली जाती है। और वहाँ एक कन्या के रूप में जन्म लेती हैं। जिसके बाद स्री हरी विश्नु तिर्यपोति बाला जी के रूप में जाका लक्ष्मी जी से विवा का प्रस्ताव रखते हैं। जिसे माता लक्ष्मी इस विकार कर लेती है। विवा के पस्चात माता लक्षमी और स्री हरी विष्णू पुना वेकुन डाम में रहने लगते जै स्री हरी